नमस्कार मैं निहाल थिवारी तो आज हम लोग यह बात करने वाले हैं कि स्पीड अफ लाइट का हम लोग अच्छल में कैसे की रहा गया था तो देखिए एक टाइम ऐसा था पहले कि हम लोग यह माझे थे कि स्पीड अफ लाइट जो है वो इन्फाइट है मतलब युनिवर्स में किसी एक पोइंट से किसी दूसरे पोइंट तक लाइट को ट्राइट करने में कोई भी टाइम डिले नहीं होता फिर बाद में टाइम ऐसा है जो हम लोग निहे माना शुरू कि कि नहीं स्पाइट करने में तो बहुत बड़ी थी यह तो इसको छोटे स्ट्रेट करना बहुत मुस्किल हो रहा था और अम लोग ने बहुत सब्सक्राइट करने कि कि मतलब कर नहीं पाएं पिर एक साइंटिस्ट आये औली क्रिश्टेंसन रोइमर उनका बर्थ येर खा 1644 और उन्होंने क्या कि 1676 में जब उसे 32 साल के थे उन्होंने एक चीज नोटिस किया अच्छा और ये बात तकी हो रही है जब न्यूटन का भी लॉज अफ मोशन लॉज अफ ग्राविटी नहीं आय थे एक आरा साल पहले उनके आने से यह है फिर उसनाइप उन्होंने क्या नोटिस किया था कि जो लिउनर एकलिप्स है जूपिटर की वो कभी बहुत जल्दी हो जारी और कभी बहुत लेट से हो रही है लेकिन कैसा नहीं होना चाहिए था पर आफ्टर एवरी से इंडर्वल अफ टाइम यह लिए लुनर एकलिप्स को अखर होना चाहिए था बड़ कभी जल्दी हो जारा था कभी लेट से हो रहा था तो फिर उन्होंने इसी चीज़ को देखे कंक्ल्यूड किया था आज था पहले में स्पीड फ्लाइट ठीग है और और यह रहा अपना एर्थ यहां से अनुन में जब देखा तो उन्होंने एक टाइम नोटिस किया कि चलो टी टाइम पे यहां से देखनेपे ती टाइम पे इसका जो मून है वो एक सर्कुलर मतलब एक यूनर एक्रिप्स ह यह बहुत हो रहा ही है, after every t interval of time, let that time be t, लेकिन जब earth यहाँ पर चल जा रहा था, इसका यह orbit है, जुपिटर को orbit है और यह earth को orbit है, अब वो सब दोनों sun को surround कर रहे हैं, मसर को orbit कर रहे हैं, तो दोनों की पर distance change होते रहते हैं, यह अपना earth, लेकिन यहाँ से देखने पर, जो lunar eclipse है, वो t plus delta t time पे हो रहा था, मतलब कुछ time के बाद हो रहा था, यह lunar eclipse, वो किसले हो रहा था, because light यहाँ से यहाँ आने में, light को यह delta t time लग रहा था, और for example, अब यह समझ लें, कि यहाँ से देखने पर, यह t time पे हो रहा था, पर यहाँ से देखने पर, यह t plus 10 seconds, 10 seconds late हमें द चाहिए था, 10 seconds पेल ही हो जाना चाहिए था, तो उन्होंने फिर क्या किया कि, उन्होंने देखा कि time delay कितना है, delta t is equals to 10 seconds, for example, let's call it 10 seconds, यह 10 seconds है, फिर इसके बीच में distance कितना है, for example, let's call it s is equals to 100 meter, ठीक है, एक्शन में 100 meter है नहीं, मैं आपको अच समझाने के बता रहा हू कि 100 meter फिर उन्होंने ख्या देखा कि ठीक है, 10 seconds लग रहा है, 100 meter light को travel करने में, फिर अपने को formula पलता है, speed is equals to distance upon time, यहां सबार पर इसको put करें, 100 upon 10 is equals to 10 meter per second, ऐसे ही करके उन्होंने speed of light को calculate किया था, अब उन्होंने यहां पर 100 or 10 value नहीं यूस किया था, यह तो अपने लोगोंने अपने actual value यूस किया था, तो फिर यह, speed of light आइन नी थी, और फिर उन्होंने तो speed of light calculate किया था, that was, 140,000 miles per second, ठीक है, लेकिन actual, इसमें पे कुछ errors थे, लेकिन modern time में, अभी जो हम लोगो ने, electromagnetism का user के, जो हम नोने speed of light calculate किया है, वो है 146,000 miles per second, मतलब 46,000 miles per second का difference था, ठीक है, यह difference काफी छोटा है उस्टा है इसलिए यहाँ भी कौस newton's के theory भी नहीं आए था, मैं नहीं भी पता था, कि जो orbiter वो elliptical है, तो मैं रेडियोस अफ और दिस्टेंस बिट्वेइन और जूपिटर बुता में अपरेटी नहीं पता था, तो मो क्रिश्टेंसन रोहिमर का, तो यह था कैसे हम लोगों ने speed of flight को calculate किया था, so thank you very much, bye-bye.